हमारे लिए इतिहास मतलब अपने शहर में स्थित किले, पुरानी बिल्डिंगों, मंदिरों, मस्जिदों आदि के बारे में जानने समझने की कोशिश करना होता है। किलों, मंदिरों, मस्जिदों पर काल की स्पष्ट छाप होती है। बिल्डिंग बनाने में प्रयुक्त ईंटें आकृति जारी सिक्के उस काल का चिट्ठा खोलने में सहायक होते हैं। इन इमारतों के इतिहास पर हमें गर्व है। नवाबी काल में farrukhabad का अपना महत्वपूर्ण इतिहास रहा है। यहाँ कभी चालीस के आसपास महल हुआ करते थे। आज एक दो छोर सभी खंडहर हो चुके हैं। जो बचा कुचा इतिहास था उसे या तो भुला दिया गया या इन धरोहरों को समाप्त होने दिया गया। farrukhabad स्वयं संपूर्ण काल की एक महत्वपूर्ण धरोहर है। महाभारत काल में कम्पिल छहवीं शताब्दी के हर्ष वर्धन काल में कन्नौज, मुगल काल में शमशाबाद देश की राजधानी रहा है। डा. रामकृष्ण राजपूत संग्रहालय में काफी कुछ इतिहास छिपा पड़ा है। यहाँ संग्रहित विभिन्न प्रकार की ईंटें farrukhabad के इतिहास की साक्षात गवाह है। लगभग 4000 ईसा पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले प्राचीन मिस्रवासियों ने कीचड़ से ईंट बना धूप में सुखा मेसोपोटामिया के प्राचीन शहर उर को बनाया। लखौरी, बादशाही या ककैया ईंटें पतली सपाट लाल रंग की पकी मिट्टी की ईंटें थीं जो मुगल काल के दौरान बहुत लोकप्रिय थीं और इनका उपयोग भवन निर्माण विशेष रूप से मुगल वास्तुकला में शाहजहां काल से लेकर 20वीं सदी के शुरुआत में तब तक होता रहा जब तक कि इन्हें और इनकी समकालीन नानकशाही ईंटों को औपनिवेशिक ब्रिटिश राज द्वारा मानक 943 इंच की घुम्मा ईंटों से प्रतिस्थापित नहीं कर दिया गया। सत्रहवीं से लेकर 19वीं शताब्दी के दौरान बनी बहुत सी ऐसी मुगल इमारतें मौजूद हैं जिनकी खासियत इनके झरोखे, जालियां, बलुआ पत्थर के खंभे, सजावटी द्वार और भव्य नुकीली मेहराब के प्रवेश द्वार हैं और यह सभी लखौरी ईंटों से बनी हैं। लखौरी ईंटों से किलों, सुरक्षा दुर्गों, मंदिरों, मस्जिदों, हवेलियों, जलाशयों और पुलों आदि का निर्माण किया गया। सुनकर आश्चर्य होता है, लेकिन ईंटों से इसकी आकृति, आकार, प्रकार, वास्तुकला द्वारा निर्मित इमारतों का काल निर्धारण होता है। हमारे यहाँ मिलने वाली इमारतों में चौकोर, वर्गाकार, आयताकार, गोल, कलात्मक डिजाइनदार विभिन्न साइज में ईंटें देखने को मिलती है। कुछ विशेष प्रकार की ईंटें तो अब देखने को ही नहीं मिलती। गंगूटीला शेखपुर की ईंटें विशेष खुदाई महत्व की है। कहते हैं शेखपुर के आसपास कराई जाए तो महाभारत कालीन इतिहास को खोला जा सकता है।